क्रिकेट की दुनिया यानी GAME OF CRICKET में आपका स्वागत है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच टेस्ट सीरीज आखिरी पड़ाव में है। पंद्रह जनवरी की सुबह पांच बजे से आखिरी टेस्ट मैच खेला जाएगा। ये टेस्ट मैच निर्णायक है। जो भी टीम इस मैच को जीतेगी वो सीरीज भी अपने नाम करेगी। अब ब्रिस्बेन के गाबा में होने वाले इस टेस्ट मैच के लिए टीम इंडिया ने बेहद मुश्किलों के बाद अपनी टीम फाइनल कर दी है। मैच से पहले सामने आए बैटिंग कोच विक्रम राठौर ने इसे लेकर बड़ा अपडेट दिया। कई चोटिल खिलाड़ियों और कई तरह की चोट के बाद भी कप्तान रहाणे ने उपकप्तान ROHIT SHARMA के साथ मिलकर एक बेहद शानदार टीम बनाई है। और बड़ी बात यह है कि ये टीम गाबा के मैदान में कंगारुओं को कुचल सकती है, ऑस्ट्रेलिया में बड़ी जीत दर्ज कर सकती है। तो क्या कहा मैच से पहले बैटिंग कोच ने, कैसी है भारत की टीम और कैसे मिलेगी जीत, आपको बताते हैं सब कुछ। आप इस वीडियो को शेयर करें और कमेंट बॉक्स में टीम को लेकर अपनी राय हमें जरूर दें। तो ब्रिस्बेन के गाबा की पिच दुनिया की सबसे तेज पिचों में से एक मानी जाती है और यहां तेज गेंदबाजों का ही बोलबाला रहता है। कंगारू टीम लंबे समय से इस मैदान में टेस्ट मैच नहीं आ रही है। अब इन सारे समीकरणों को ध्यान में रखते हुए भारतीय टीम मैनेजमेंट ने ब्रिस्बेन टेस्ट के लिए टीम फाइनल कर दी है। टेस्ट मैच से ठीक पहले विक्रम राठौर, जो कि बैटिंग कोच हैं टीम इंडिया के, वो सामने आए और विक्रम राठौर ने कहा कि उनकी टीम सिडनी के मैच को ध्यान में रखते हुए अब ब्रिस्बेन के लिए टीम उन्होंने बनाई है और ब्रिस्बेन में जीत हासिल करना उनका लक्ष्य है, इसीलिए कॉम्बिनेशन भी कुछ ऐसा रखा गया है। उपकप्तान ROHIT SHARMA एक बार फिर ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। रोहित के साथ उनके पार्टनर एक बार फिर शुभमन गिल ही होंगे। दोनों ही बल्लेबाजों ने पिछले टेस्ट मैच में अच्छी शुरुआत दी थी दोनों ही पारियों में, लिहाजा गिल और रोहित दोनों पर ही भरोसा बना हुआ है। गाबा की तेज पिच पर ROHIT SHARMA बड़ा स्कोर बना सकते हैं, क्योंकि हिटमैन को ऐसी पिचेस खासी रास आती रही हैं। तीसरे नंबर पर चेतेश्वर पुजारा खेलने आएंगे, इसमें कोई बदलाव नहीं है। लाख आलोचनाओं के बाद भी पुजारा ने सिडनी टेस्ट को ड्रॉ कराने में बड़ा योगदान दिया था, लिहाजा पुजारा का मनोबल भी काफी ऊपर है और पुजारा गाबा में बड़ी पारी खेल सकते हैं। चौथे नंबर पर कप्तान अजिंक्य रहाणे ही खेलने आएंगे। रहाणे भी तेज पिचों के मुरीद रहे हैं और स्पिनर से ज्यादा तेज गेंदबाजों को खेलना पसंद करते हैं और इसीलिए रहाणे से भी गाबा में बड़ी उम्मीदें हैं। अब बात करें पांचवें नंबर की, तो यहां पर कई तरह के if and buts के बाद फाइनली ऋषभ पंत को प्लेस किया गया है। हनुमा विहारी चोट की वजह से टीम से बाहर हैं, राहुल पहले ही भारत लौट चुके हैं और इसीलिए ऋषभ पंत यहां पर पांचवें नंबर पर बैटिंग के लिए आएंगे, जबकि छठे नंबर पर हैरान करते हुए मयंक अग्रवाल को रखा गया है। जी हां, पहले दो मैचों में ओपनिंग करने वाले मयंक अग्रवाल को इस बार छठे नंबर पर बतौर बल्लेबाज टीम में शामिल किया गया है और रिद्धिमान साहा को टीम में नहीं खिलाया गया है।
भारतीय टीम मैनेजमेंट का साफ साफ मानना है कि गाबा में रन ज्यादा बनाने होंगे और इसीलिए ज्यादा बैट्समैन पर ज्यादा भरोसा करना होगा। लिहाजा पंत ही कीपिंग करेंगे और एक्स्ट्रा बल्लेबाज के तौर पर मयंक छठे नंबर पर खेलने आएंगे। इसके बाद सातवें नंबर की बात करें तो स्पिनर रवि अश्विन फिट हो चुके हैं और अश्विन ही यहां पर सातवें नंबर पर बैटिंग के लिए आएंगे और स्पिन डिपार्टमेंट को भी लीड करेंगे, जबकि रविंद्र जडेजा की जगह पर ऑलराउंडर वॉशिंगटन सुंदर की टीम में एंट्री हुई है। सुंदर लंबे समय से टीम के साथ हैं और सुंदर ऑफ स्पिन गेंदबाजी के साथ साथ अच्छे बल्लेबाज भी हैं, जबकि कुलदीप यादव यहां पर सिर्फ गेंदबाजी ही कर सकते हैं। लिहाजा कुलदीप यादव पर सुंदर को तरजीह दी गई है क्योंकि सुंदर बैटिंग कर सकते हैं और गाबा में जीत का सूत्र ही बोर्ड पर रन बनाना है। इसके बाद टीम में तीन तेज गेंदबाजों को रखा गया है। जसप्रीत बुमराह के साथ टीम ने कोई रिस्क नहीं लेने का मन बनाया है और बुमराह को रेस्ट दिया जा रहा है। लिहाजा मोहम्मद सिराज गेंदबाजी को लीड कर रहे हैं, जबकि उनका साथ देंगे नवदीप सैनी। ये दोनों ही गेंदबाज पिछले टेस्ट मैच में भी खेले थे और तीसरे तेज गेंदबाज हैं शार्दुल ठाकुर। टी नटराजन को यहां पर मौका नहीं मिल रहा है और शार्दुल को खिलाया जा रहा है क्योंकि शार्दुल ऑलराउंडर भी हैं, निचले क्रम पर अच्छी बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। कुल मिलाकर भारत नौवें नंबर तक बल्लेबाजी के साथ मैदान में उतरने जा रहा है, जिससे गाबा के मैदान में भारत की टीम मजबूत नजर आ रही है और परफेक्ट कॉम्बिनेशन से ये TEAM INDIA MATCH भी जीत सकती है, सीरीज भी जीत सकती है। तो आपका क्या मानना है, क्या टीम इंडिया ये मैच जीत पाएगी और इस मैच को जीतकर भारत क्या सीरीज को अपने नाम कर पाएगा? कमेंट करके जरूर बताएं और कैसी है ये टीम इसे लेकर भी जरूर अपनी राय दें। सिडनी टेस्ट के पांचवें दिन टिम पेन ने पहले ऋषभ पंत को खूब परेशान किया। अब इतना तो ठीक था, लेकिन टिम पेन ने ऋषभ पंत को खूब गंदी गालियां तक दी। यही नहीं, रवि अश्विन को भी टिम पेन बहुत कुछ कहते रहे, गालियां देते रहे और हालत ये थी कि टिम पेन अपनी टीम की फील्डिंग सजाने के बजाय, गेंदबाजों को रोटेट करने के बजाय भारतीय बल्लेबाजों से बात करने, भारतीय बल्लेबाजों को गाली देने में ज्यादा बिजी थे। और ये सब कुछ क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया यानी ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट बोर्ड ने भी देखा और एक्शन का ऐलान भी कर दिया। अब जिन एलन बॉर्डर और सुनील गावस्कर के नाम पर ये सीरीज होती है, वही दोनों भी बुरी तरह से टिम पेन पर नाराज हो गए। ऑस्ट्रेलियाई बोर्ड में खासा दखल रखने वाले एलन बॉर्डर ने कहा कि टिम पेन को तुरंत बर्खास्त कर देना चाहिए। जी हां, एलन बॉर्डर ने चौथे और आखिरी टेस्ट मैच से पहले बड़ी बात कर दी और बॉर्डर ने कहा कि टिम पेन का ध्यान सिर्फ विरोधी खिलाड़ियों को गाली देने में है और टिम पेन को अपनी फील्डिंग सेट करने, अपनी गेंदबाजी को बदलने में कोई ध्यान नहीं है और इसीलिए ऐसे नाकारे कप्तान को देर ना करते हुए ब्रिस्बेन टेस्ट से पहले ही बर्खास्त कर देना चाहिए। यही नहीं, एलन बॉर्डर ने तो यहां तक कह दिया कि उपकप्तान पैट कमिंस को तुरंत कप्तान घोषित किया जाना चाहिए।
अब सिर्फ बॉर्डर ही नहीं बल्कि सुनील गावस्कर भी टिम पेन पर बुरी तरह से भड़के हुए नजर आए। गावस्कर ने कहा कि ऐसा नाकारा और नाकाबिल कप्तान उन्होंने कभी नहीं देखा जो सिर्फ विरोधी बल्लेबाजों से बात करता है। गावस्कर ने कहा कि जो ऑस्ट्रेलियाई टीम अपने पास दुनिया के दिग्गज गेंदबाजों को रखती है, वही टीम एक सौ तीस ओवर गेंदबाजी करती है, लेकिन विरोधी भारतीय टीम को पूरा आउट करना तो दूर, इंपैक्ट भी नहीं डाल पाती। और इसकी वजह वो गेंदबाज या खराब गेंदबाजी नहीं है, बल्कि ये खराब कप्तानी है, क्योंकि टिम पेन ने न तो सही जगह फील्डिंग सेट की, न ही बॉलिंग को अच्छे से चेंज किया और खुद सबसे खराब और घटिया विकेट कीपिंग की। गावस्कर ने भी बॉर्डर की बात को सही कहा और यहां तक कह दिया कि टिम पेन को बर्खास्त किया जाता है तो इसमें बिल्कुल भी हैरानी नहीं होगी। हालांकि गावस्कर ने यह जरूर कहा कि हो सकता है कि ब्रिस्बेन टेस्ट में टिम पेन ही कप्तानी करें, लेकिन उसके बाद टिम पेन कप्तानी से बर्खास्त हो जाएगा और सीधे सीधे टीम से भी हमेशा के लिए बाहर हो जाएगा, क्योंकि टीम में रहने लायक टिम पेन का प्रदर्शन है ही नहीं। अब एलन बॉर्डर के ऐलान के बाद तय है कि टिम पेन पर कार्रवाई होगी, क्योंकि ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट बोर्ड में एलन बॉर्डर का अच्छा खासा दखल है और टिम पेन का कप्तानी से बर्खास्त होना इसीलिए तय है। और अब देखना होगा कि टिम पेन पर कार्रवाई कब होगी। यही नहीं, टिम पेन के बाद एक बार फिर ऑस्ट्रेलिया टीम की कप्तानी करने का सपना देख रहे स्टीव स्मिथ को भी बड़ा झटका लगा है और पंत के साथ स्मिथ ने जो बेईमानी की थी उसके बाद स्टीव स्मिथ का भी फिर से कप्तान बनना नामुमकिन हो गया है, जबकि डेविड वार्नर तो अब जिंदगी भर के लिए कप्तानी करने से बैन है। अब ऐसे में पैट कमिंस का नया कंगारू कप्तान बनना लगभग तय है। कमिंस से पहले उन्नीस सौ छप्पन में ऑस्ट्रेलिया का कोई तेज गेंदबाज कप्तान बना था, जब रे लिंडवॉल कंगारू कप्तान बने थे और तब से सिर्फ बैट्समैन ही ऑस्ट्रेलिया का कप्तान बनता रहा है। हालांकि अगर ऑस्ट्रेलियाई बोर्ड बॉलर को यहां कप्तान नहीं बनाता है तो फिर सिर्फ सत्रह टेस्ट मैच खेलने वाले और छब्बीस साल के मार्नस लाबुशेन को ऑस्ट्रेलिया का नया कप्तान बनाया जा सकता है, जो कि बेहद हैरानी भरा और एग्रेसिव फैसला हो सकता है। लेकिन इतना तय है कि टिम पेन बर्खास्त होगा, टीम से भी पूरी तरह से बाहर हो जाएगा। स्मिथ और वार्नर को कप्तानी नहीं दी जाएगी, लिहाजा पैट कमिंस और लाबुशेन में से ही कोई कप्तान बनेगा। तो आपका क्या मानना है कि टिम पेन को बर्खास्त करने का फैसला सही है? कौन होना चाहिए नया ऑस्ट्रेलियाई कप्तान? कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें जरूर दें और वीडियो को अभी शेयर करें। क्रिकेट के हर नए अपडेट के लिए GAME OF CRICKET को सब्सक्राइब करें और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि सिर्फ आपको मिले GAME OF CRICKET की हर खबर सबसे पहले।